आप सभी का स्वागत है success key98 में और आपका SSC CHSL का 2nd Shift का एग्जाम जो है वो आप सभी का हो चुका है और इसका पूरा पीडीएफ जो है आप सभी को successkey98 के टेलीग्राम पर मिल जाएगा। और जो भी क्वेश्चन मैं आप सभी के सामने लेकर आता हूं वो सारे क्वेश्चन जो है वो जेन्युइन होते हैं जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। और सबसे ज्यादा क्वेश्चन अभी तक 2nd Shift का आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। I think total 20 और 21 क्वेश्चन मैंने आप सभी के लिए एग्जैक्ट डाटा जो है आप सभी के सामने लेकर आया हूं। देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला जो क्वेश्चन है वह यह है कि भारत आईसीसी विश्व कप जो हुआ था आपका इंग्लैंड में, क्रिकेट की बात कर रहा है, उसमें सेमीफाइनल जो है वो किस देश से हारा था? सब आप सभी को पता है न्यूजीलैंड से। एक दिन पानी पड़ गया था, उसके बाद अगले दिन जो है वो इंडिया बैटिंग किया था और इंडिया कम रन, रन भी जो है वो चेस नहीं कर पाया था। धोनी का आपको तो पता ही होगा रनआउट। तो वही क्वेश्चन आपका आज एग्जाम में पूछा गया है 18 मार्च का 2nd Shift में। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है time person of the year 2019, कितना बार पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, ग्रेटा थनबर्ग, और ये किस कंट्री से है तो ये भी मैंने बताया है। साथ साथ जब भी मैंने इनके बारे में आपको इंफॉर्मेशन दी है Current Affairs के क्लास में तो मैंने हमेशा बताया है ये स्वीडन देश से हैं। तो time person of the year 2019 का खिताब किसे मिला है ये टैग, तो ये मिला है आपका ग्रेटा थनबर्ग को, जो क्लाइमेट के खिलाफ जो है आवाज उठाई थी, आप सभी जानते होंगे, बहुत पॉपुलर हुई थी आपका सोशल मीडिया पर। अगला प्रश्न हमारे सामने, इन्फ्लुएंजा जो है वो किसके कारण होता है? तो सभी को पता है, वायरस बोल सकते हो आप सभी, एच वन एन वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो कौन सा है? आरावली रेंज। और ये तो आप नहीं बोल सकते भैया क्वेश्चन हार्ड है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन है जो अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये सब क्वेश्चन आपको स्टार्टिंग शुरुआती और दिन में ही ये सब क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा, पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारत एनएसजी यानी national security guard of India के वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है? तो अनूप कुमार सिंह। और एक चीज अगर आप एनालाइज कर रहे हो, क्वेश्चन देख रहे हो, तो आप ध्यान से, क्योंकि क्वेश्चन बहुत एग्जाम में रिपीट हो रहा है, ठीक है ना। और एक बात, Current Affairs से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ रहा है, तो मैं बार बार बोल रहा हूं, हर एक वीडियो में बोल रहा हूं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी जो है वो रट्टा मार लीजिए आप सभी। अगला प्रश्न हमारे सामने, संसद के महाभियोग के किस सदन की पहल की जा सकती है? राष्ट्रपति के द्वारा बात कर रहा है, तो आप यहां पर बी ओ टी एच हो गया है बोथ को, यानी दोनों के द्वारा, यानी राज्यसभा और लोकसभा दोनों, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, 107वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस कहां पर हुआ है? यह क्वेश्चन नहीं था, क्वेश्चन था इसका विषय क्या है। और मैंने कल के ही क्लास में, इसके पहले भी कितना बार मैंने आपको बताया, बेंगलुरु में इसका आयोजन हुआ था और इसका विषय क्या था, कल ही के क्लास में बताया, science and technology rural development. जनवरी के जो करंट अफेयर रिवीजन करवा रहा हूं उसी में ये क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ा चुका हूं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ODI cricketer of the year 2019 जो है वो किसे ये टैग दिया गया है? वर्ष 2019 का ओडीआई यानी one day cricketer of the year का पुरस्कार दिया गया है आपका रोहित शर्मा को। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, 1947 में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का नाम आपसे पूछा है। यहां पर पीएम का मतलब दोपहर ले ले रहा है, ठीक है, प्रधानमंत्री ब्रिटेन के पीएम कौन थे 1947 में, ये क्वेश्चन आपसे पूछा है। तो आंसर क्या होगा आपका, क्लेमेंट एटली। और एक बात, अभी वर्तमान में ब्रिटेन का, यूनाइटेड किंगडम का प्रधानमंत्री कौन है? तो सभी को पता है बोरिस जॉनसन जो है अभी वर्तमान में क्या है, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक क्वेश्चन ये आपसे बना है, कृत्रिम संसाधनों, कृत्रिम साधनों द्वारा मछली के प्रजनन, पालन और प्रत्यारोपण को मछली पालन कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बना था, पीसीकल्चर। अगर आपने एग्जाम दिया होगा 2nd Shift का तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बना था। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन एक आपका बना है किससे, नोबेल पुरस्कार से। इथोपिया के जो प्रधानमंत्री है अबी अहमद, उनको जो है वो शांति के नोबेल पुरस्कार मिला, सभी को पता है। उनके किस एफर्ट के लिए, शांति के लिए, किस दो कंट्री का, तो इसका आंसर क्या होगा आपके ऑप्शन में 110% आज के एग्जाम में आपके पास ऑप्शन होगा इरिट्रिया। यही आपका आज का सही आंसर था, यही आपको आज के एग्जाम में टिक मारना था। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने एक क्वेश्चन ये था, कौन सी नदी जो है वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है? बंगाल हो गया, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो एग्जैक्ट वहां पर बहुत जन बोल रहे भैया आंसर में हमारा कृष्णा था। क्या था? कृष्णा। यहां पर ऑप्शन में बहुत जन बोल रहे हैं कि भैया ऑप्शन में कृष्णा था, लेकिन बहुत सारी नदी है। अब ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करना करता है कि आपको क्या सही मारना था। गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, महानदी, बहुत कुछ गिरती है, ठीक है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग वहां पर आपको चेक करना था कि सही आंसर क्या होगा। लेकिन बहुत जन बोल रहे गोदावरी और कृष्णा में दोनों में से एक ऑप्शन जो है वो हमारा कंफर्म था आज के एग्जाम में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कौन सी सीटों पर लोकसभा सीट की अधिकतम संख्या है, कौन से राज्यों में, ये आपसे पूछा है, कौन से स्टेट में। तो आप सभी को पता है सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश, 80 सीट है उत्तर प्रदेश में। कल भी एक क्वेश्चन आया था, तो आंसर क्या होगा आपका, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में टोटल कितने लोकसभा सीट है, तो आप बोलेंगे भैया 80 लोकसभा सीट है आपका उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न हमारे सामने, तेलंगाना राज्य का गठन कब हुआ था, किस वर्ष तेलंगाना राज्य का गठन किया गया था? तो 2 जून 2014 को जो है वो तेलंगाना राज्य का जो है वो गठन किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, अनुच्छेद 156 किससे संबंधित है, किससे रिलेटेड है, ये आपको बताना है। तो राज्यपाल के पद से संबंधित है आर्टिकल 156 पांच साल के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, हैनली द्वारा, हैनली के द्वारा पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में इंडिया का स्थान क्या है, ये आपको बताना था। तो जो इंडिया का रैंक है वो है आपका चौरासीवा 2020 में। एक साथ साथ ये भी याद रखना कि शीर्ष पर कौन है, तो शीर्ष पर आपका जापान है। टॉप पर कौन है? टॉप पर इस रैंकिंग में जापान है। और इंडिया का रैंक कितना है? तो इंडिया का रैंक है आपका चौरासी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक क्वेश्चन ये बना था, मुझे डाउट है इस क्वेश्चन में, हालांकि ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में बना है, पक्का है। क्वेश्चन आपका एग्जाम में ये था ना, किस देश में दो राष्ट्रपति थे? हालांकि ये तो बहुत मुश्किल है बताना, लेकिन एक आपके सामने दो यहां पर अगर जहां तक मुझे लगता है, एक तो आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन दो प्रेसिडेंट को लेकर 110% था, और अभी जहां सबसे ज्यादा चर्चा हो रहा है तो वो एक अफगानिस्तान में बहुत ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है। ठीक है, अफगानिस्तान में तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि अफगानिस्तान का ऑप्शन में आपको था। अगर सही मायने तो वेनेजुएला में जो है ये चर्चा बहुत जोरों से है, वहां पर दो राष्ट्रपति को लेकर एक समय में विवाद चल रहा है और सेम विवाद चल रहा है आपका अफगानिस्तान में। ठीक है, तो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके एग्जाम में ऑप्शन क्या था। हालांकि दोनों क्वेश्चन के बारे में मैंने अपने ही चैनल पर हाल फिलहाल का क्वेश्चन है मार्च का अफगानिस्तान वाला जो मैंने आपको पढ़ाया है अभी हाल फिलहाल में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, नीति आयोग ने दूसरी डेल्टा रैंकिंग जारी की है, उसमें सबसे खराब यानी सबसे खराब कौन सा आपका डिस्ट्रिक्ट है ये आपको बताना है। तो झारखंड का पाकुड़ डिस्ट्रिक्ट, ये याद रखिएगा। सबसे खराब की बात करें तो 107 नंबर रैंकिंग दिया गया है नीति आयोग की तरफ से शायद। तो एक आप यहां पर दो चीज याद रखना, सबसे खराब क्या है पाकुड़ झारखंड का डिस्ट्रिक्ट, और सबसे अच्छा कौन सा है? सबसे अच्छा नीति आयोग जो रिलीज की है सेकेंड डेल्टा रैंकिंग, उसमें सबसे खराब कौन है? पाकुड़ झारखंड का डिस्ट्रिक्ट। और सबसे अच्छा तो वो है आपका विरुधुनगर जो आपका तमिलनाडु में पड़ता है, ये टॉप पर है। ये एक बार याद कर लीजिएगा, एग्जाम में आया था सबसे खराब वाला, टॉप वाला भी आप याद रखना। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, लक्षद्वीप पर किस न्यायालय का अधिकार क्षेत्र है?
यहां पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है ना, आप सभी को पता है लक्षद्वीप जो है वहां पर जो कोर्ट है वो हाई कोर्ट नहीं है, तो उसका जितना भी निर्णय है वो अपना कोर्ट किसके साथ शेयर करता है, तो हाई कोर्ट ऑफ केरला के साथ। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आज था 2nd Shift में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2019 में आईएसएसएफ यानी शूटिंग की बात कर रहा है, रैंकिंग में निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो टॉप पर है, शीर्ष पर है, तो वो है आपका भारत। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन था हमारे एग्जाम में, फोडुंग मोनेस्ट्री ये कहां पर स्थित है? फोडुंग मठ जो है ये कहां पर स्थित है, तो ये स्थित है आपका सिक्किम में। तो ये थे आपके 2nd Shift के क्वेश्चन जो आपकी एग्जाम में आए हुए थे। इसका पूरा पीडीएफ आपको success key98 के चैनल पर मिल जाएगा। बाकी MATH का क्लास आपको शाम को दिया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि आप सभी के पास नोटिफिकेशन चला जाए उस वीडियो का, ठीक है ना। चलिए।